So hello guys, welcome back to my YouTube channel Abhinay Gupta education classes. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि Option Chain को देखकर बिल्कुल सही Call एंड Put kaise लें। सो गाइस, अगर आप लोग भी बिगिनर्स हैं तो वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों Option Chain के अंदर ही सारा खेल छुपा हुआ होता है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो इसे बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों अगर आपको सीखना है, प्रॉफिट बनाना है, तो कुछ तो मेहनत करनी ही पड़ेगी। एंड दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। इन्वेस्टिंग या ट्रेडिंग करने से पहले खुद की रिसर्च जरूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप लोग अपना Groww एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होने लगेगा। तो दोस्तों सबसे ऊपर की साइड में आपको देखने को मिलेगा Nifty 50, Bank Nifty, Sensex, Fin Nifty, ये सारे आपके इंडाइसेस देखने को मिल जाएंगे। इन सभी इंडाइसेस में आप लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Nifty50 में Option Chain को देखकर बिल्कुल सही Call एंड Put किस प्रकार ले सकते हैं ये सीखने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग Nifty50 को ओपन करेंगे। ओपन करते ही आपके सामने Nifty50 का चार्ट इस प्रकार ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएगा कि Nifty50 में कितना उतार कितना चढ़ाव हुआ है। ये सारी चीज़ आपको एक दिन, एक हफ्ता, एक महीने, एक साल, पाँच साल और ऑल टाइम तक का यहाँ पर डाटा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर सबसे पहले व्यू Option Chain, ये जो आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है व्यू Option Chain, इस पर आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने Option Chain खुलकर आ जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं, जिससे आपको समझने में और ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले ऊपर की साइड में आपको देखने को मिलेगा ये जो आपकी डेट दिख रही है दस, दस अप्रैल, अठारह अप्रैल, पच्चीस अप्रैल, दो मई, नौ मई, ये सारी डेटें क्या होती हैं। तो दोस्तों ये सारी डेटें आपकी एक्सपायरी डेट होती हैं, मतलब कि ये सारी डेटें एक हफ्ते के बाद होती हैं। एक हफ्ते तक आप लोग इसमें कोई भी मतलब अगर आपने कोई भी ट्रेड ली है तो उसे आप लोग एक हफ्ते तक होल्ड कर सकते हैं, अगर आपने अपने डिलीवरी पर कोई भी ट्रेड ली है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर अगर आपको देखने को मिलेगा तो जैसे ही आप लोग इस एक्सपायरी को चेंज करेंगे, जैसे अभी आपके सामने दस अप्रैल की एक्सपायरी है, ठीक है, अब इसे आप लोग अठारह अप्रैल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो प्रीमियम है वो सारे यहाँ पर प्रीमियम चेंज हो जा रहे हैं। अगर और आगे की हम लोग एक्सपायरी लेते हैं पच्चीस अप्रैल की, तो यहाँ पर आपके प्रीमियम और ज़्यादा महंगे होते हुए जा रहे हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि क्योंकि दोस्तों जितनी दूर की आप लोग एक्सपायरी चूज़ करते हैं प्रीमियम उतने ही ज़्यादा आपको महंगे पे करने पड़ते हैं, ठीक है। जितनी आपके पास की एक्सपायरी रहती है आपके प्रीमियम उतने सस्ते होते जाते हैं। I hope इतनी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी।
अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि एक इस साइड में आपका कॉल प्राइस लिखा हुआ है, इस साइड में आपका Put प्राइस लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये कॉल प्राइस और Put प्राइस क्या होता है, अगर आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाने वाली है तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग कॉल प्राइस को बाय करेंगे। और अगर आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरने वाली है तब आप लोग Put प्राइस को क्या करेंगे, बाय करेंगे। कॉल आपके इस साइड वाले होते हैं, Put आपके इस साइड वाले होते हैं। अब दोस्तों इन दोनों के बीच में आपको दो ऑप्शन और देखने को मिल जाएंगे, ओ आई और एक ऑप्शन है आपका प्राइस का। तो दोस्तों अभी यहाँ पर प्राइस सेलेक्ट हुआ है इसलिए यहाँ पर आपको कॉल प्राइस और Put प्राइस देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसे ही यहाँ पर हम ओ आई को सेलेक्ट कर देंगे, अब आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर कॉल ओ आई और Put ओ आई देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों सारा खेल आपका ओ आई का है, Option Chain के अंदर सारा खेल आपका open interest का है। इसी की मदद से आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार बिल्कुल सही कॉल एंड Put किस प्रकार हमें, हमें मिल सकती है, ठीक है। तो दोस्तों हमने इतनी सारी बात कर ली, I hope आपको यहाँ पर समझ भी आ गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं open interest की। आप लोग जैसे ही इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपके सामने एक साइड में आपका कॉल ओ आई आ गया, एक साइड में आपका Put ओ आई आ गया। ओ आई का मतलब होता है open interest, ठीक है। अब दोस्तों एक साइड में आपका कॉल open interest है, एक साइड में आपका Put open interest का डाटा है। इन दोनों डाटा को देखकर हम पता लगाएंगे कि कहां पर हमारा सपोर्ट बन रहा है और कहां पर हमारा परफेक्ट resistance बन रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, ये जो आपके सामने ब्लैक कलर की पट्टी दिख रही है ये क्या होती है। तो दोस्तों ये आपकी मार्केट का स्पॉट प्राइस है, मतलब कि निफ्टी अभी 22,513 पर चल रही है, ठीक है। इसके ऊपर के साइड में ये सारे आपके इन द मनी होते हैं, ये आपका एट द मनी होता है और ये आपके आउट ऑफ द मनी होते हैं। ये सभी बातें आपके कॉल के लिए हैं। और अगर हम लोग Put की बात करें तो ये सारे आपके क्या हैं, Put हैं, मतलब कि इन द मनी है, ये आपका एट द मनी है और ये आपके क्या है, आउट ऑफ द मनी है। अगर दोस्तों आपको at the money, in the money और आउट ऑफ द मनी के बारे में नहीं पता है तो उस वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग उस वीडियो को जाकर जरूर देख लें, जिससे आपको at the money, in the money और आउट ऑफ द मनी के बारे में अच्छे से समझ में आ जाए। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कि किस प्रकार support and resistance की मदद से, ओआई की मदद से हम लोग परफेक्ट कॉल एंड Put में एंट्री कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या देखना होगा कि ये जो आपकी ब्लैक कलर की पट्टी है, इसके नीचे इस साइड वाले जो आपके open interest हैं, ये सभी क्या हैं, ये सभी आपके resistance वाले open interest होते हैं। और अगर हम लोग Put की साइड में बात करें तो Put साइड में आपके इस पट्टी के ऊपर जो भी आपकी ये open interest डाटा शो हो रहा है, ये सभी आपका सपोर्ट सपोर्ट मतलब ड्रॉ करने में हेल्प करेगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं resistance की। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक नंबर शो हो रहा होगा एक लाख दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ये ये नंबर क्या है? ये आपका open interest डाटा है एक लाख दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ये दोस्तों कौन मतलब कि ऑप्शन सेलिंग के परस्पेक्टिव से देखी जाती है, क्योंकि दोस्तों अगर आप ऑप्शन सेलिंग में एक लोट भी सेल करते हैं तो आपको लगभग एक लाख रुपए का मार्जिन लगता है और यहाँ पर आपका लगभग एक लाख दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे मतलब कि एक लाख तीन हज़ार के आसपास यहाँ पर क्वांटिटी है। और समझ लो अगर आपको एक लॉट में एक लाख लगता है तो यहाँ पर एक लाख में कितना पैसा लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये सभी ऑप्शन सेलिंग होते हैं, इसकी मदद से हम लोग perfect support and resistance draw करेंगे और उसी की मदद से किस प्रकार हमें Call और Put में एंट्री बनानी है। तो दोस्तों समझ लीजिएगा कि यहाँ पर ये सभी क्या है, बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी होती हैं, ठीक है। यहाँ पर करोड़ों रुपए में ट्रेडिंग होती है ऑप्शन सेलिंग के परस्पेक्टिव से और हमें क्या करना है, हमें बाइंग करना है, मतलब कि कम पैसे से ज़्यादा पैसे बनाने की कोशिश करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पर एक लाख दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे जो है ये आपका क्या है। तो दोस्तों ये आपके कॉल की साइड में है और यहाँ पर आपका स्ट्राइक प्राइस कितना है, बाईस हज़ार पाँच सौ। तो दोस्तों यहाँ पर ये आपका एक परफेक्ट resistance हो सकता है, क्योंकि दोस्तों अभी भी मार्केट कहाँ पर है, बाईस हज़ार पाँच सौ तेरह पर है, मतलब दस पॉइंट ही ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पर हो सकता है कि मार्केट क्या है, कंसोलिडेट करके यहाँ पर resistance फेस करके नीचे आ सकती है। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बड़ा नंबर है एक लाख दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो ये आपका एक क्या हुआ, परफेक्ट resistance यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। अब दोस्तों अगर इसकी हम Put साइड की बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका open interest डाटा शो हो रहा है एक लाख अट्ठारह हज़ार तीन सौ चौवन। तो मतलब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो डाटा है Put साइड का वो कॉल साइड के डाटा से भी ज़्यादा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका एक सपोर्ट जो कि काफ़ी तगड़ा सपोर्ट बन सकता है। तो यहाँ से मार्केट क्या हो सकती है, यहाँ से मार्केट ऊपर भी जा सकती है। तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, इस कंडीशन में आपको थोड़ा वेट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा आपका resistance है और यहाँ पर भी आपका बहुत ही अच्छा सपोर्ट बन रहा है एक ही स्ट्राइक प्राइस पर। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अगर कुछ देर मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट करे, ठीक है, मार्केट मतलब 10 20 50 पॉइंट ऊपर नीचे होती होते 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 कोई एक साइड में जब निकले और यहाँ पर open interest डाटा आपका कुछ चेंज हो, तब यहाँ पर जिस साइड में आपका open interest डाटा चेंज हो उस साइड में आप अपनी एंट्री बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर I hope थोड़ी सी बात आपको समझ में ना आई हो तो एक बार और इस वीडियो को रिपीट कर लेना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हम बात करते हैं कुछ और आपके जो resistance दिखाई दे रहे हैं उनके बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 22,600 का जो स्ट्राइक प्राइस है, यहाँ पर आपका ओ आई ओ आई डाटा कितना है बहत्तर हज़ार आठ सौ दस। उसके बाद अगर बात करें तो आपका 22,700 के स्ट्राइक स्ट्राइक प्राइस पर आपका कितना है इकहत्तर हज़ार सात सौ सात, ठीक है। अब दोस्तों अगर इसके सामने हम देखें और इसके सामने हम देखें तो यहाँ पर काफ़ी कम क्वांटिटी है Put साइड में। यहाँ पर आपका बाईस हज़ार छः सौ के पर कितना है Call साइड में बहत्तर हज़ार आठ सौ दस, और अगर Put साइड की बात करें तो अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ उन्नासी ही है। तो यहाँ पर अच्छा खासा आपको सिर्फ resistance यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपके जो मतलब कि यहाँ पर जो Put साइड में है वो बहुत ही कम है और Call साइड में आपके काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर क्वांटिटी देखने को मिल रही है। और अगर दोस्तों हम लोग नीचे की तरफ थोड़ा सा चलें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 22,800 का जो स्ट्राइक प्राइस है, यहाँ पर आपका एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ अट्ठारह क्वांटिटी ओ आई डाटा यहाँ पर शो हो रहा है। ओ आई का मतलब क्या है, open interest. तो दोस्तों 22,800 का जो लेवल है बहुत ही तगड़ा resistance लेवल है। अभी मार्केट 22,500 पर चल रही है, अभी यहाँ से कितनी दूर है, 300 पॉइंट दूर है, ठीक है। तो अगर मार्केट सब कुछ तोड़कर यहाँ तक आ जाती है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत ही तगड़ा resistance देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर मार्केट ने मार्केट में कोई भी बियरिश कैंडल बनती है तो आप वहाँ पर Put साइड में एंट्री बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ अठारह आपके क्या है, आपके यहाँ पर resistance शो हो रहा है। अब हम दोस्तों अगर बात करें Put साइड की, तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस साइड में हमें क्या करना पड़ेगा, सपोर्ट देखना पड़ेगा। तो दोस्तों हमने इसकी बात तो अभी आपके सामने ही की है, एक लाख अठारह हज़ार अठारह हज़ार तीन सौ चौवन जो क्वांटिटी है वो आपके बाईस हज़ार पाँच सौ के लेवल पर है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो बाईस हज़ार चार सौ का जो आपका स्ट्राइक प्राइस है, यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी है, एक लाख चार हज़ार तीन सौ पचासी। तो दोस्तों एक लाख चार हज़ार तीन सौ पचासी क्वांटिटी बहुत ही ज़्यादा होती है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपके मार्केट गिरकर बाईस हज़ार चार सौ के लेवल पर आती है और वहाँ पर कोई एक बुलिश कैंडल बनाती है या कोई बुलिश पैटर्न बनाती है, तब आप लोग वहाँ से Call साइड में जा सकते हैं, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका नेक्स्ट आपका सपोर्ट लेवल है छियासी हज़ार आठ सौ अस्सी क्वांटिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। ये आपका स्ट्राइक प्राइस है बाईस हज़ार तीन सौ का। और दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आपको एक लेवल और देखने को मिलेगा बाईस हज़ार दो सौ का लेवल, जहाँ पर आपका साठ हज़ार दो सौ इक्कीस क्वांटिटी है। तो यहाँ पर भी आपका एक तगड़ा सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार आप लोग support and resistance draw कर सकते हैं चार्ट पर भी, और आप लोग इस प्रकार इसमें भी Option Chain में भी देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने क्या सीखा कि मतलब जिस साइड में आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है उस साइड में आपका जो support and resistance बनेगा वो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा बनेगा। अगर दोस्तों हम लोग यहाँ पर कॉल साइड की बात करें तो अगर मार्केट मान लीजिए कि आपकी 22,513 पर चल रही है, ठीक है, अगर मान लीजिए कि अगर मार्केट आपकी 22,600 के लेवल पर आ जाती है, ठीक है, ऊपर चली जाती है 22,500 से जब 22,600 जाएगी तो 100 पॉइंट बढ़ेगी ही, ठीक है। अगर 100 पॉइंट यहाँ पर बढ़ जाती है और 22,600 पर आ जाती है और वहाँ पर आपका कोई भी एक मतलब कि अगर बियरिश कैंडल बनती है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा, मार्केट नीचे जाने के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका ओआई डाटा काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। और अगर यहाँ पर कोई भी मतलब एक रिवर्सल आपका पैटर्न बनता है तब भी आप लोग यहाँ पर तैयार रहना, क्योंकि मार्केट आपकी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा तगड़ा यहाँ पर रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, तो यहाँ से मार्केट क्या हो सकती है, नीचे की साइड में जा सकती है। और अगर इसको भी आप आपकी मार्केट ने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया मान लीजिए, तो आपका नेक्स्ट आपका रेजिस्टेंस कौन सा मिलेगा, 22,700 के लेवल पर। यहाँ पर भी आपको देख लीजिए 71,707 क्वांटिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। अगर मान लीजिए इसे भी मार्केट आपकी ब्रेक कर रही है, powerful candle, buying candle, buying candle बनाई जा रही है, तब दोस्तों यहाँ पर आप लोग एक और आपको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा 22,800 का लेवल। यहाँ पर दोस्तों बहुत ही मुश्किल हो जाएगी मार्केट को ऊपर जाने में, क्योंकि दोस्तों आपको पहले से पता होगा कि यहाँ पर आपका जो है एक रेजिस्टेंस लेवल है 1,19,918, यहाँ पर क्वांटिटी आपको देखने को मिल जाती है। तब यहाँ पर आप लोग तैयार रहिएगा, जैसे ही मार्केट इस लेवल पर आती है और आपकी अगर वहाँ पर कोई एक बियरिश कैंडल बनाती है, ठीक है, तब आप लोग यहाँ पर Put साइड में जा सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार हम लोग कॉल साइड में जो आपके पावरफुल रेजिस्टेंस लेवल हैं वहाँ यहाँ से हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं और इसकी मदद से हम लोग Put साइड में एंट्री बना सकते हैं। अब अगर हम लोग बात करें कॉल साइड के लिए, तो दोस्तों कॉल साइड में हम लोग कब एंट्री बनाएंगे, जब मार्केट ऊपर जाती है, ठीक है। तब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अगर मार्केट जो है मतलब कि अभी क्या है, यहाँ पर मान लीजिए बियरिश मूड में है, तो जब मार्केट बियरिश होगी तब यहाँ पर हमें क्या बनाना चाहिए, Put साइड में बनानी चाहिए। अब यहाँ पर अगर इसने कोई एक बुलिश कैंडल बना दी, मान लीजिए 22,500 के लेवल पर मार्केट ने क्या कर दिया, एक बुलिश कैंडल बनाई, तो अब यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोग बाइंग साइड में मतलब कि आप लोग कॉल को बाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर दोस्तों आपका सपोर्ट देखने को मिलेगा तो आप लोग इस 22,400 का लेवल, लेवल देख सकते हैं। यहाँ पर आपका 1,04,385 क्वांटिटी देखने को मिल जाएंगी।
तो यहाँ पर भी आप लोग तैयार रहिएगा, जैसे ही मार्केट यहाँ पर आए और यहाँ पर आने के बाद अगर कोई बुलिश कैंडल बनाती है, मतलब जैसे हैमर कैंडल हो गया, इस प्रकार की कैंडल बनाती है, मारूबोजू कैंडल, बुलिश मारूबोजू कैंडल हो गया, इस प्रकार की कैंडल बनाती है, तब आप लोग यहाँ पर भी कॉल साइड में जा सकते हैं। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तीसरे सपोर्ट की, तो तीसरा सपोर्ट आपका है बाईस हज़ार तीन सौ का लेवल। यहाँ पर आपकी छियासी हज़ार आठ सौ अस्सी क्वान्टिटी देखने को मिल जाएंगी। ये भी आपका अच्छा सपोर्ट है। अगर मार्केट टूट कर यहाँ पर आती है और यहाँ पर कोई एक अच्छी कैंडल या कोई अच्छा पैटर्न बनाती है, ठीक है, बुलिश पैटर्न बनाती है, तब आप लोग यहाँ पर भी छोटा सा स्टॉप लॉस लेकर के अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात आई है अभी मेरे मुंह से स्टॉप लॉस की। तो दोस्तों स्टॉप लॉस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मार्केट का कुछ पता नहीं कि किस साइड में वो एक ही दिशा में कितनी दूर तक जा सकती है, सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट तक, तीन सौ पॉइंट तक एक ही दिशा में भी जा सकती है। तो दोस्तों आप लोग अपना स्टॉप लॉस ज़रूर लगाना चाहिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने ओआई की मदद से किस प्रकार आप लोग एक अच्छे बिल्कुल सही तरीके से कॉल और पुट में एंट्री बना सकते हैं, किस प्रकार सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस तैयार कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं, तो दोस्तों इसके बारे में सीखा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।